नमस्कार मित्रानों मी किरन दनावडे आनि माजा या यूटूब चैनल मदे आपले स्वागत है मित्रानों तुमी जर EPU पोचे मेंबरा साल आनि तुमी तुम्चा कंपणी तुन रिजाइन देऊन जॉब सोडला असेल आनि तुम्हाला तुम्चा जमा असलेला पूर्ण पीएफ बैलेंस आनि पेंशन बैलेंस काडाईचा असेल तर या वीडियो मेदे आपन पीएफ फाइनल सेटलमेंट मजे फूल आन फाइनल पीएफ वीड्रॉल कासा कराईचा ऐची संपूर्न प्रोसेस स्टेप बाइ स्टेप ठेप बाना राओद सेज П.A. पीएफ विड्रॉल क्लेंम करने आगोदर कोण-कोण त्या गोस्टी करने आवस्य का है जेने करून तुम्चा पीएप क्लेम रिजेक्ट ना होता, तुम्चा पीएप क्लेम सेटल होईल और तुम्चा पीएप आनी पेंचिन ची रक्कम तुम्चा बैंक आकाउन्ट मदे एएल त्या साथी हा वीडियो शेवट परिंत पूर्ण पा तरचला वीडियो सुरू गुरुया पीए पिड्रो करने साथी सर्वब्रतम तुम्माला यूनिफाइड पोर्टल मेंबर चा या ओपिशल वेबसाइट वर्थी आई चाए या वेबसाइट ची लिंक तुम्माला वीडियो चा डिस्क्रिप्चन बॉक्स में त्या लिंक वर क्लिक करून तुम्मे डायरेक्ट वेबसाइट वर्थी यह उशाकता या वेबसाइट वर्थी आले नंतर या डिकानी सर्वब्रतम तुमचा गडे तुमचा बारांकी UN मंजे युनिवर्सल आकोड नंबर असने गरजे चाए तर हा UN नंबर तुमचा सालरी स्लिप वर्थी प्रेंट के लेल आसतो तर त्या सालरी स्लिप वर्थी तुम्माला तुमचा UN नंबर मेलेल आणि जर तुमचा सालरी स्लिप वर्थी UN नंबर प्रेंट नसेल तर तुम्ही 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 ज्या कंपनीत काम करता त या कंपनी तिल HRC कोंटेक करून तुम्ही तुम्हा UN नंबर प्राप्त करू शाकता। कि वो या वेबसाइड वरती असनारे या Know Your UN या ओप्शन वरती क्लिक करून Basic Detail Stack वोन तुम्ही सोता तुम्हा UN नंबर प्राप्त करू शाकता। UN नंबर एक्टिवेट केले नंतर तुम्हा मोबाल नंबर वरती तुम्हा UN नंबर चा पासवर्ड येल। तर तुम्माला तुम्चा बारांकी UN नंबर मिलाले नंतर आनि UN नंबर एक्टिवेट केले नंतर या टिकनी असनारे या UN बोक्स मदे तुम्माला तुम्चा बारांकी UN नंबर टाकाई चाए आनि त्या खाली पासवर्ड या बॉक्स मदे तुम्चा या बॉक्स मदे टाका आनि या साइन इन ओप्शन वर क्लिक करा Sign in option वर क्लिक करतास तुम्ची UAN Propyled Retails या डिका नीदिशेल तर या डिका नी तुम्ची सर्वणופ swarm Lonely Details अपडेट असने अवश्य गाए या डिकानी UN आकाउंट मदे अपडेट असलेले तुमचे नाव आनी तुमची जन्मतारीग ही तुमचे पैनकार्ड आनी आधार कार्ड वर बोरोबर असनर या नावाशी जन्मतार के शी मैच असने अवश गये जर तुम्चे नाव किवा तुम्ची जन्मतारिक या UN आकाउंट मदे चुकी ची अपडेट जाली असेल तर त्याची ओनलाइन करेक्शन कसे कराई छे या साधी तुम्ही हाँ वीडियो पाऊँ शकता तसेश ते डिजिटल साइन करून अपरू के लिए असने आवश्यकाए तसेश तुम्चा मोबाइल नंबर देखिल या डिकानी अपडेट असने आवश्यकाए तर या सर्वो डिटेल्स या डिकानी अपडेट असने आवश्यकाए जर या डिकानी तुम्चे पैन काड कि वह बैंक अकाउंट अपडेट नसेल तर पीएप ओंड लाइन केवाईसी कशी काराईजी या साथी तुम्ही हाँ वीडियो पाऊँ शक्ता आनि तुमची कॉन्टेक्ट डिटेल्स मजे तुमचा मोबाईल नंबर, इमेल आईडी तुमचा यूएन आकाउंट मदे ओनलाइन अपडेट करने साथी तुम्ही हाँ वीडियो काऊँ शक्ता तर फूल और फाइनल पीएप उडियो करने साथी तुम्ही तुम्ही प्रोपाईल डिटेल्स मजे के वाईसी अपडेट असने गरजे चाहे आनि या सर वीडियो ची लिंक तुम्हाला या वीडियो चा डिस्क्रिप्शन बॉक्स मदे मेल त्या लिंक वर क्लिक करून तुम्ही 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 प्रोपाईल डिटेल्स या डिकानी अपडेट करू शक्ता तुम्ही प्रोपाईल्स या वीडियो प्रोपाईल्स या वीडियो मदे सांगित लिया है वीडियो पहुन तुम्हा जुना प्येफ लेटेस्ट प्येफ आकाउंड मदे ट्रांसपर करू शक्ता या वीडियो ची लिंक सुद्धा तुम्हाला वीडियो चा डिस्क्रिप्शन बॉक्स मदे मिलेल प्येफ ट्रांसपर ची प्रोसेस पूर्ण जाले नंतर फूल एंड फाइनल प्येफ युड्रॉल करने आगोदर तुम्हाला तुम्हाला तुम्हा पासबुक चेक कराई चाए आनि तुम्ही ज्या मेंबर आइडी चा प्येफ बैलन्स लेटेस्ट एंप्लायर मेंबर आइडी मदे ट्रांसपर केला असेल त्या जुन्हा मेंबर आइडी चा पासबुक बैलन्स असा पूर्ण जीरो जालेला असला पाई जे आनि तुम्हा नवीन प्येफ आकाउंड ही की नाए यह चेक करायए चाये साथि यह विउ अप्शन वर कुल्क करऊना यह सर्वीठी अप्शन वर क्लीक औरायए अत्यान अवशक अन्थन तर्ल यह ठिकझि तुम्हा लवा अउड पु पर या पॉ य hiceए चॉया चॉजब fav booked सोबले ची तारीक मझे डिट अपडेट करने गर्जी चाहें आनि जी डे टपडेका निए अपडेट हुई ल्ट इक सील अंतर मझे जोब सोड ले चा दोन महिन आशंतर तुम्ही ओनलाइन पीअपड्रोल क्लेम करूछथा या सरव प्रोसेस किलीक केिना ने तर असे नवीनपेज ओपन होईल या ढिक नी तुम्ची । धितेल धिसे या ढिकनी तुम्हाला तुम्चे UAN ॉA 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 तुम्हाला या I want to apply for या option चा या drop down या रोवर क्लिक कराई चाए आनी list मदे तुम्हाला असे काई options दिस्थिल नोकरी सोडलेन अंतर तुम्हाला पूर्ण PF काड़ाई चा असेल ते हुआ तुम्हाला only PF withdrawal form 19 हा option सेलेट कराई साए तुम्हाला असेल पूर्ण PF मदून रक्कम काड़ाई चा असेल तुम्हाला पूर्ण PF withdrawal form 19 हा option सेलेट कराई साए त्यान अंतर या टिकानी upload form 15 जी हा option दिसेल तर हा form 15 जी तुम्हाला या टिकानी upload कराई चाए जर तुम्ही form 15 जी या टिकानी upload केला नाई तर तुम्हा PF मदे मोट्या प्रमाना मदे TDS कटकेला जाओ शोकतो तर हा form 15 जी तसे form 15 जी मंजे काई तो कसा डाउनलोड कराई चा आनि तो कसा भाराई चा याची सविस्तर माई ती मी या वीडियो मदे सांगित लियाई हा पूर्णे वीडियो पाहून तुम्ही हा form 15 जी बरू शाकता आनि या टिकानी upload करू शाकता या वीडियो ची लिंक सुदा तुम्हाला या वीडियो चा डिस्क्रिप्चन बॉक्स मदे मिलेल form 15 जी बरले नंत तो form PDF फाइल मदे convert करून एक MB चा आत मदे size set करून या टिकानी upload कराई चाए form upload करने साथी या choose file option वर क्लिक करा आनि तुम्हा computer के वा mobile मदे जा टिकानी तुम्ही form 15 जी PDF फाइल सेव के लिली असेल ती file select करून या टिकानी upload करा file upload जाले नंतर या टिकानी फाइल चे नाव दी सेल मंजेज form 15 जी successfully upload जालाए त्या नंतर या locality बॉक्स मदे तुम्हा address टाका आनि या street बॉक्स मदे तुम्हा address चा जवल असनार या रस्ते चे नाव टाका त्या नंतर या select state option चा या drop down रेनुवर क्लिक करून लिस्ट मदून राज्य सिलेट करा आनि त्या समोर select district मदून तुम्हा जिलल सिलेट करा आनि city या बॉक्स मदे तुम्हा शहराचे किवा गावाचे नाव टाका आनि शेवटी या pin code बॉक्स मदे तुम्हा area चा post pin code टाक त्या नंतर तुम्हाला या डिकानी तुम्हा बैंके चा cancel check अप्लोड कराई चाए या डिकानी बैंके चे पासबोक सुद्धा अप्लोड करू शकता असे दिली आए परन्तु बर्याच वेला पासबोक अप्लोड के लियाज PF claim reject होने ची शक्क्यत आसते त्या साथी तुम् या डिकानी अप्लोड कराई चाए तुसेस त्या चेक वरील डीटेल्स मजे नाव, आयपीसी कोड, बैंक आकाउंट नंबर इत्या दी सर्वोड़ डीटेल्स प्रॉपर आनी क्लियर दी स्लिपाई जे आश्या पद्ध दी स्कैन करा आ आनी जो चेक या डिकानी अप्लोड गराई चाहे चेक अपलोड करने साट या चूज अप्शन वर क्लिक करा आनि तुम्चा कम्पीटर के वा मोबल में दे जा ठीका नी चेक कॉपी स्कैन करूँ ठेवली असेल ती फाइल सेलेट करूँ या ठीका नी अप्लोड गरा चेक स्कैन कॉपी अप्लोड जाले नंतर या ठीका नी त्या फाइल चेन आओ दिसेल तसे या व्यू ओप्शन वर क्लिक करूँ तुम्ही अप्लोड के लिले चेक ची स्कैन कॉपी पाऊँ शकता आता या चेक मार बॉक्स ला टिक मार करा आनि या गेट आधर ओटीपी या ओप्शन वर क्लिक करता तुम्चा आधर शी लिंक असलेल या मोबाइल नंबर वरती एक सहां की नंबर चा ओटीपी मंजे वन टाइम पासवर्ट चा मैसेज येल तर तो ओटीपी नंबर या एंटर ओटीपी या बॉक्स मदे टाकाई सा है आनि या वैलिडेट ओटीपी एंड सब्मीट क्लेम फॉर्म या ओप्शन व दाउंडोर्ट करून गहुशकता तो डाता है जीपीएज इस्टेटस पाने सा डीा ओनलाइन सर्वीसेस या जवर्फिवर्प्सलिक करून या ट्रैक क्लेम स्थ्दस उॉप्शन वर्फिवर्प्सलिक क नरा क्लीक क्लीक करा कि या दीक प्रद या टिकनी तुम्चा बैंक अकॉन नंबर टाका आनि या वेरी पाय ओप्शन वर क्लिक करा एते यस वर क्लिक करा आनि या प्रोसेड फार ओनलाइन क्लेम या ओप्शन वर क्लिक करा क्लिक केले नंतर येते आई वान्ट तु अप्लाइ फार मदून पेंचन विड्रॉल कराने साथी ओनली पेंचन विड्रॉल फार्म टेंसी हा ओप्शन सेलेट कराए से जर तुम्ही एका कमपनी मदे कमीत कमी सा मैने आनि जस्ती जस्त नव वर्षय सा मैने काम केले असेल आनि तुम्ची नोकरी सुटली असेल कि वा तुम्ही रिजाइन दिले असेल तरस तुम्ही पेंचन ची रक्कम काड़ू शकता या साथी तुम्ही फार्म टेंसी वरू श आनि सा मैने न पेक्षा जासत मजे धा वर्षया ची जाली असेल तर तुम्ही पेंशन साथी पात्र बनता या नंतर तुम्हाला वायाईचा आठावेंवे वर्षी मासिक पेंशन चा लाप्ध मिलने शुरूएल तर पेंशन क्लेम करने साथी ओनली पेंशन विड्रॉल फाम अगोदर केली ली सेम प्रोसेस फालो गराई चाहे एते पूर्णा एड्रेस टाकाई चाहे अनि या डिकानी या चूज फाइल ओप्शन वर क्लिक करून कैंसल चेक ची स्कैन कॉपी अप्लोड कराई चाहे अनि या चेक मार बोक्स ला टीक मार करून या गेट OTP आदार या बोक्स मा देटाकोन या validate OTP एन submit claim firm या option वर क्लिक कर अचाहे वर क्लिक कराय चाहे तुम्हे बरलेल आनि 10C चे स्टेटस या डिकानी दिशेल तर या विव पीडियेप चा या डाउनलोड एरोवर क्लिक करून तुमचा पीएप आनि पेंशन क्लेम ची पीडियेप फाइल डाउनलोड करून गेहू शकता तर या डिकानी तुम्हाला करण्ट स्टेटस मदे आउनलाइन क्लेम सब्मिटेड एड पोर्टल मजे तुम्हे भर लेले हे क्लेम फार्म या पोर्टल वर सक्षेशफुली सब्मिट जाले हैद एक ते दोन तासान अंतर हे claim farm field office मदे forward के ले जातील आनि या डिकानी तुम्हाला तुम्चे status under process असे दिसेल PF office मदे claim farm गेला अंतर document verification करूं तुम्चा claim farm मदे कही चूक असेल मंजेज KYC के वा documents मदे कही mismatch असेल तर तुम्चे claim reject के ले जातील आनि जर तुम्ही दिलेली server details proper असेल आनि तुम्ही योग्य रितिने farm submit के ले असतील तर 37 दिवसा तुम्चे claim settle के ले जातील आनि या डिकानी तुम्हाला claim settle असे दिसेल तुम्हाला तुम्चा mobile number वरती सुदा claim settle जालेचा message येल तर या settle जालेले claim ची proper details मजे claim कदी settle जाला है अनि किती amount चा claim settle जाला है ते पाने साथी या view option वर क्लिक करों या passbook option वर क्लिक करा क्लिक केलान तर पिया passbook portal चे page open ओल येती तुम्हाला तुम्हा UN number आनि password टाकाई चाए अनि या गनित प्रस्चना चे उत्तर या box मदे टाकों या login option वर क्लिक कराई चाए क्लिक केलान तर या टिकानी select member ID चाए या drop down या ओर क्लिक कराई चाए अनि लिस्ट मद उन तुमसा latest member ID सिलेट कराई चाए अनि या view claim status वर क्लिक करतास तुम्ही online claim के ले लिया form 19 मझे final PF withdrawal claim ची डिटेल्स या टिकानी दिसेल आनि form 10C मझे pension withdrawal claim ची डिटेल्स या टिकानी दिस तर असेज या claim status मदे claim settle असे green color मदे दिसेल अनि किती amount settle जल्याए ती amount या total amount approved या टिकानी दिसेल आनि his total amount तुमचा bank account मदे आले लिए असेल अनि या claim receipt date या टिकानी online claim के ले ची डिटेट दिसेल अनि या dispatch date या टिकानी PF आनी pension claim settle जले ची डिटेट दिसेल तर आशा प्रकर तुम्ही तुम्चा mobile के वा computer होरून online गर बसले तुम्चा जम्मास लेला पूर्ण पीए पानी pension आमाउन काडू शकता तर मित्राणनो वीडियो आवडला सेल ते वीडियो ला like करा शेर करा आनि असेच नव नवीन माहिती पूर्ण वीडियो पाने साड़ी चैनला सब्स्र तर चला पुन्हा बेटू या अशेच नवीन माहिती पूर्ण वीडियो सोब तोपरिन काई जी गया मजेत्रा जै हिंच जै मारेश्टर